Hello guys, welcome to Learners Locker. Guys, आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं operating system का Architecture. उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। वहाँ पे बहुत सा ऐसा कंटेंट आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है जो कि इंपॉर्टेंट रहता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए बिना टाइम गवाए आज के टॉपिक पे चलते हैं, जो कि है operating system architecture. देखिए, वीडियो थोड़ी बहुत लेट हो सकती है क्योंकि लेक्चर्स बनाने के लिए हमें बहुत सारी रिसर्च करनी पड़ती है एंड ये operating system एक बेसिकली एक पूरा का पूरा सब्जेक्ट ही है, तो इसमें से कुछ चीज़ें जो है वो हमें सेलेक्ट करनी पड़ती हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट रहती हैं, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत लेक्चर लेट हो सकता है। एंड दूसरा रीज़न लेक्चर लेट होने का ये है कि हम लोग प्रिपेयर करते हैं इनको on electronic gadgets, and electronic gadgets में कुछ ना कुछ ऐसे इश्यूज आते रहते हैं जिनकी वजह से जो है वो लेक्चर थोड़ा बहुत डिले हो सकता है। तो आपको इसमें कुछ टेंशन नहीं लेनी है एंड जैसे ही लेक्चर आता है आपको बस उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन करते रहनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इससे पिछली वीडियो में हम लोगों ने कवर किया था Types of operating system, जिसमें कि दो टाइप्स हमारे छूट गए थे। कौन-कौन से? Single user operating system and multi user operating system. तो इसमें आपको घबराना नहीं है, इसमें छोटा सा एक कॉन्सेप्ट है जो कि आपको ध्यान में रखना है। वो क्या कि सिंगल यूजर operating system वो operating system होते हैं जो कि एक टाइम पे एक ही यूजर को सपोर्ट करते हैं। मींस एक टाइम पे एक ही यूजर को वो अलाउ करेंगे कि वो उनकी सर्विसेज को एक्सेस कर सके। वहीं मल्टी यूजर operating system वो operating system होते हैं जो कि एक ही टाइम पे मल्टीपल यूजर्स को सपोर्ट करते हैं। मींस बहुत सारे यूजर्स एक ही टाइम पे उस operating system की सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था जो कि आपको नाम से ही क्लियर हो गया होगा। देन हम कर रहे हैं बेसिकली क्या, operating system. अब operating system के Architecture में कुछ मेन Components हैं जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। कौन-कौन से? तो देखिए, पहला जाता है आपके पास hardware, then kernel, then shell and then application. Basically ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है shell एंड kernel, ये क्या है? Operating system. एंड अभी तक जितना भी आपने पढ़ा है उसमें आपको ये चीजें समझ आ गई होंगी कि बेसिकली operating system के कुछ रोल्स रहते हैं। कौन-कौन से? पहला तो कि वो डायरेक्टली कम्युनिकेट करता है आपका हार्डवेयर के साथ, मींस operating system आपका डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है हार्डवेयर रिसोर्सेज के साथ। देन दूसरा इसका मेजर रोल ये है कि ये बेसिकली एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है आपके अदर एप्लीकेशंस के लिए या अदर सॉफ्टवेयर्स के लिए। ये चीजें आपको क्लियर है।
तो चलिए अब इसके Architecture के एक एक कंपोनेंट को देखते हैं। तो पहला कंपोनेंट है इसमें हार्डवेयर। तो हार्डवेयर वाला पोर्शन हमने बहुत डिटेल में कर रखा है पहले से ही, जिसमें कि हम लोगों ने मेमोरी डिवाइसेस किए थे like cache memory, registers, semiconductor memories, जिसमें कि रैम एंड रोम कवर हो जाता है एंड कैश मेमोरी भी उसी में आ जाता है। Then CPU, central processing unit, जिसमें कि हमने ALU and CU भी किया था। Then other bulk storage devices like magnetic storage drives, optical storage discs and flash storage device. तो इसमें SDD, HDD, CD, DVD, Blu-ray discs, pen drives, SD cards, ये सारे आपके कवर हो जाते हैं। देन इनपुट आउटपुट या पेरिफेरल डिवाइसेस, तो ये भी हमने किया था। Printer, monitor, scanner, keyboard, mouse, MICR, OCR, ये सारे के सारे हमने कवर कर लिए हैं। Then other physical devices means कुछ और भी अगर डिवाइसेस छूट गए हैं, लाइक नेटवर्किंग डिवाइसेस हमारे छूटे हैं, जो कि हम कॉन्सेप्ट के साथ कवर करेंगे। तो हार्डवेयर वाला पोर्शन जो है वो आपका ऑलरेडी कवर हो चुका है बहुत डिटेल में। तो अगर आपको ये चीज़ें क्लियर नहीं है तो आप हमारी पिछली वीडियोस देख सकते हैं, उनसे आपको ये ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पोर्शन पे जंप करते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके operating system का। वो क्या है? kernel. अब kernel क्या होता है? kernel बेसिकली कोर कंपोनेंट है आपके operating system का। हर एक operating system का जो कोर, जो मेजर पार्ट है जिसपे कि आपका operating system चलता है, वो क्या है? kernel. अब हम लोगों ने ये चीज पढ़ी थी कि operating system डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है हार्डवेयर के साथ, बट operating system का कौन सा पार्ट जो है वो डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है हार्डवेयर के साथ, तो वो है आपका kernel. तो यहाँ पे यही लिखा है, it directly interacts with hardware. अब इसके बहुत सारे काम रहते हैं, वो क्या कि कंप्यूटर के अंदर बहुत सारी टास्क, बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस या बहुत सारी एप्लीकेशंस को हम लोग यूज करते हैं, तो उनकी एग्जीक्यूशन को शेड्यूल कौन करता है? kernel. देन बहुत सारे लो लेवल फंक्शंस भी ये करता है, लाइक इनपुट आउटपुट को मॉडिफाई करना, मींस इनपुट आउटपुट को रीड एंड राइट करना, जो कि अदर इनपुट आउटपुट डिवाइसेस से हमें मिलती है, तो वो भी ये काम करेगा। देन उसके बाद बहुत सारे ऐसे फंक्शंस हैं जो कि operating system के जो अभी तक हमने कवर नहीं किए हैं, बट जल्दी ही उसको हम कवर करेंगे। तो अभी के लिए आपको ध्यान रखना है कि जो भी मेमोरी मैनेजमेंट होती है, फाइल मैनेजमेंट होती है, शेड्यूलिंग रहती है, system accounting of various processes, file system, then network management, security management, तो ये जितने भी फंक्शंस हैं आपके operating system के, वो सारे के सारे परफॉर्म कौन करता है? kernel. तो ये चीजें आपको समझ आ गई। देन operating system के अंदर कौन सा कंपोनेंट रहता है जो कि पहले मेन मेमोरी के अंदर लोड हो जाता है एट बूटिंग टाइम, तो वो भी कौन सा रहता है आपका? kernel ही। तो ये कुछ चीजें आपको ध्यान में रखनी है। आफ्टर दैट हमारे पास आ जाता है shell. अब shell क्या है बेसिकली? तो shell एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर है जो कि बेसिकली आपको एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है जिसमें कि यूजर operating system की सर्विसेज को एक्सेस कर सकता है। एंड वो सर्विसेज बेसिकली होंगी कहाँ पे? यहाँ पे kernel के पास। उनको हैंडल कर रहा है kernel. shell के जरिए यूजर जो है वो इन सर्विसेज को एक्सेस कर सकता है। अब इस चीज को आप समझ सकते हैं कुछ ऐसे कि आपने एग देखा होगा एक। अब एग के जो आउटर पार्ट है इसको भी बोला जाता है क्या? shell. एंड इसके अंदर कुछ मेन इसका मटेरियल रहता है एंड यहाँ पे कुछ इसका क्या रहता है, ये यॉक। अब ये जो अंदर वाला पार्ट है इसका, जो मेन कंपोनेंट है इस एग का, उसको आप समझ सकते हैं कि ये इस एग का kernel है। एंड shell क्या है? जो पार्ट आपको विजिबल है, जिससे कि आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एक एग एंड एक वाइट बॉल में। तो बेसिकली ये पिंक में जो पार्ट है जो कि क्या है, shell, इससे आपको पता चल रहा है कि ये एक एग है। एंड इसको आप देख सकते हैं, पर अंदर वाले पार्ट को आप तभी देख पाएंगे जब ये shell ब्रेक होगा। इस केस में भी यही है कि kernel की फंक्शनिंग या kernel आपको विजिबल नहीं होता है, बट shell क्या है बेसिकली एक विजिबल कंपोनेंट है, एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि आपको दिखता है। मींस अगर आप कोई भी operating system पे काम कर रहे हैं तो आपको हो सकता है कि कुछ आइकन्स या कुछ फोल्डर्स की फॉर्मेट में एक इंटरफेस मिले जो क्या है बेसिकली shell. या ऐसा हो सकता है कि आपको कुछ कमांड लाइन, कुछ ऐसा कमांड लाइन प्लेटफॉर्म आपको मिले जिसपे कि कोई भी डायरेक्टरी को आपको एक्सेस करना है, किसी भी एप्लीकेशन को आपको एक्सेस करना है, तो आप कर सकते हैं बाय यूजिंग कमांड्स। तो वो क्या है बेसिकली shell. अब यहाँ पे इन्होंने यही लिखा है कि operating system shell is generally of two types, command line and graphical. जो कमांड लाइन होता है उसको क्या बोला जाता है? Command line interface, CLI। And जो ग्राफिकल होता है उसको क्या बोला जाता है? Graphical user interface, GUI। तो ये चीजें आपको पता है। अब क्वेश्चन आता है ये कि इस चीज का रोल क्या है कि आप kernel एंड shell को अलग-अलग बना रहे हैं एक operating system में। इसको सिंपली एक कंपोनेंट बना दो जो कि विजिबल भी हो एंड जिसमें कि आप बहुत सारे फंक्शंस भी परफॉर्म कर सको, like file management, memory management and all that. तो इसका बेसिकली मेन रोल ये था कि यूजर्स को ज्यादा प्रॉब्लम भी ना हो एंड वो प्रोसेसेस जो है वो बैक एंड पे आपके चलते भी रहें। जो हमने ये वाला पार्ट देखा था operating system का कि operating system एक इंटरफेस प्रोवाइड कर रहा है एप्लीकेशंस के लिए, वो पार्ट परफॉर्म कर रहा है कौन? shell. एंड दूसरा पार्ट हमने operating system का ये देखा था कि ये डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है आपके हार्डवेयर कंपोनेंट्स के साथ, तो ये वाला पार्ट आपका परफॉर्म कर रहा है कौन? kernel. तो ये चीजें आपको समझ आ गई। तो इसका मेन पर्पस था टू इन्वोक अदर प्रोग्राम्स। तो इससे आप अदर प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट कर सकते हैं या उनको इन्वोक कर सकते हैं, प्लस इससे आप अदर डायरेक्टरीज को भी एक्सेस कर सकते हैं। तो होप आपको ये चीजें समझ आ गई होंगी कि kernel एंड shell का रोल क्या है एक operating system में एंड इनमें डिफरेंस क्या है।
चलिए नेक्स्ट कंपोनेंट है आपके पास एप्लीकेशन। अब ये एप्लीकेशन वाला पार्ट हमने बहुत अच्छे से कवर किया है अपने सॉफ्टवेयर वाले लेक्चर्स में कि कोई भी सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन या प्रोग्राम जो आप सिस्टम में एग्जीक्यूट कर रहे हो वो कहाँ पे आता है आपका, इस एप्लीकेशन वाले पोर्शन में। तो ये चीजें आपको समझ आ गई होंगी। अब operating system का बेसिक Architecture आपको पता चल गया है, बट Architecture क्या होता है? तो Architecture कोई भी ऐसा एक स्ट्रक्चर है या कोई भी ऐसी एक लेआउट है जिसपे कि वो चीज काम कर रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका घर है, तो आपके घर का जो स्ट्रक्चर है वो बेसिकली उसका एक Architecture है। जो भी आपने उस घर को बनाने के लिए आपने पहले पूरी प्लानिंग की होगी, उसका एक डिजाइन बनाया होगा, देन उसके बाद कुछ कंपोनेंट्स को जोड़ के आपने उस चीज को बिल्ड किया, तो वो क्या बन गया उसका Architecture. ये चीज आपको समझ आ गई। वैसे ही इस operating system के भी पांच तरह के Architecture बने जिसके बेसिस पे operating system को बनाया गया। तो वो कौन कौन से हैं? Monolithic architecture, layered architecture, virtual machine architecture, exokernel architecture and client server architecture. चलिए इनको एक एक करके देखते हैं। तो पहला जाता है आपके पास monolithic architecture. ये जिन लोगों ने एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ी है उन लोगों को ये चीज नाम से ही पता चल गई होगी that mono denotes one and lithic is for stone. But क्योंकि ये थोड़ा सा टेक्निकल है इसलिए यहाँ पे लिथिक जो है वो स्टोन को नहीं, वो बेसिकली लेयर को डिनोट कर रहा है। तो इतनी सी बात आपको समझ आ गई है। अब देखिए ये जो Architecture था वो बेसिकली ओल्डेस्ट Architecture है जिसके बेसिस पे पहली बार operating system को डेवलप किया गया था। इसमें होता क्या है तो देखते हैं। देखिए दो स्पेस होते हैं, एक होता है यूजर स्पेस, दूसरा होता है kernel space. User space means वो स्पेस जो कि यूजर्स के लिए बना है, जिसको कि यूजर एक्सेस कर सकता है। मींस अगर आप किसी operating system पे काम कर रहे हैं तो जो भी विजिबल कंपोनेंट्स हैं जो कि आपको दिख रहे हैं, जिनको कि आप यूज कर सकते हैं, वो क्या है बेसिकली यूजर स्पेस। मींस वो यूजर के लिए बना है। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो आपको दिखती नहीं है बट बैक एंड पे वो चलती रहती हैं और आपका उस पर कोई कंट्रोल नहीं है जब तक कि आप एक प्रोफेशनल नहीं है या जब तक कि आपको उस चीज की नॉलेज नहीं है। तो वो जो चीजें हैं जो हैंडल की जा रही हैं वो बेसिकली operating system का kernel वाला पार्ट जो है वो हैंडल कर रहा है, तो उसे बोला जाता है क्या, kernel स्पेस, जो कि उसके लिए बना है। एंड kernel काम क्या करता है वो चीजें हमने पिछली स्लाइड में देख ही ली हैं, like memory management, processor scheduler, inter process communication, input output manager, network manager and all that. कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि ये काम करता रहता है। अब देखिए ये पर्टिकुलर एक सर्विस है, ये भी एक सर्विस है।
ये भी एक सर्विस है। तो ये सारी की सारी क्या है बेसिकली सर्विस। अब इस सर्विस को अगर इस एप्लीकेशन के जरिए किसी यूजर को एक्सेस करना है तो वो कैसे करेगा? इसका एक लाइव एग्जांपल देखते हैं। आप लोग मनाली गए घूमने के लिए, वहां पे आपने क्या किया, एक होटल बुक किया। इस होटल के किसी रूम पे आप हैं। अब जब आप होटल में जाते हैं तो आपको दिखता है कि कहीं साइड पे एक फोन पड़ा रहता है। उसका काम क्या है बेसिकली कि वहां पे आप एक नंबर डायल करते हैं वन और नाइन या कुछ भी ऐसा नंबर आप डायल करते हैं एंड कॉल करते हैं, एंड जिस भी सर्विस के लिए आपने डिमांड किया होगा वो सर्विस आपके रूम तक पहुंचा दी जाती है। किया कैसे आपने? By calling. यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे चलता है कि अगर इस यूजर को इस एप्लीकेशन के थ्रू इस operating system की किसी सर्विस को एक्सेस करना है तो वो करता कैसे है? बाय दिस सिस्टम कॉल। कि बेसिकली उस यूजर को इस सर्विस को कॉल करना पड़ेगा बाय दिस एप्लीकेशन. तो ये चीजें आपको समझ आ गई हैं। जो भी हम Architecture करने वाले हैं उसमें यही कॉन्सेप्ट चलेगा। तो अभी के लिए मैंने आपको समझा दिया है। नेक्स्ट जो Architecture आ रहे हैं उसमें आपको बार-बार ये चीजें समझाई नहीं जाएंगी, क्योंकि इससे बेसिकली आपका टाइम भी वेस्ट होगा एंड वीडियो भी काफी लंबी हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या लिखा है। Consist of a single layer, जो कि क्या होती है, kernel, that performs all the functions of operating system. अब बेसिकली इस Architecture में लेयरिंग का कॉन्सेप्ट नहीं था, कि ऐसा नहीं था कि हमने काम डिवाइड करके रखे हैं डिफरेंट लेयर्स में। नाम से ही आपको क्लियर है, monolithic मींस एक ही लेयर होगी इसमें, जो कि क्या है, kernel लेयर, ये चीज। अब यही kernel लेयर जो है उसमें सारे काम हो रहे हैं, मींस मेमोरी मैनेजमेंट भी इसमें हो रही है, प्रोसेसर शेड्यूलर भी इसमें हो रहा है and all that. Then kernel interact directly with hardware. तो ये चीजें हमने ऑलरेडी अपनी पिछली स्लाइड में देख ली हैं कि kernel वाला पोर्शन जो है वो डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है आपके हार्डवेयर के साथ। Then monolithic kernel is not very portable and gets loaded completely into memory at boot time. तो ये भी बेसिकली एक kernel का फंक्शन है। ये स्पेसिफिकली इस Architecture के लिए नहीं बल्कि किसी भी operating system का kernel है तो वो मेमोरी के अंदर लोड हो जाता है एट बूट टाइम। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। देन अब एक ही लेयर है तो इसमें इंफॉर्मेशन हाइडिंग जो है वो एब्सेंट रहती है, इसमें आप इंफॉर्मेशन को हाइड नहीं कर सकते। देन नेक्स्ट क्या है, अब ये जो Architecture है ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट रहता है to modify and failure of single program crashes the entire system. अब क्योंकि यहाँ पे क्या है, बेसिकली एक ही लेयर है, अब एक ही लेयर जो है वो सारा काम उसी में हो रहा है, तो अगर आपकी वो लेयर ही क्रैश कर गई या वो प्रोग्राम ही क्रैश कर गया तो आपका एंटायर सिस्टम जो है वो क्रैश कर जाएगा, क्योंकि उसी पे तो डिपेंड है सारा का सारा सिस्टम। ये चीजें आपको समझ आ गई। तो monolithic Architecture में हमने देखा कि एक लेयर होती है जिसको कि kernel लेयर बोला जाता है, उसी में सारा काम हो रहा है एंड इसकी सर्विसेज को यूजर कैसे एक्सेस कर सकता है, बाय सम एप्लीकेशन एंड कैसे, बाय सिस्टम कॉल्स। ये चीजें आपको समझ आ गई हैं। दूसरी चीज हमने ये देखी कि ये जो monolithic kernel होते हैं ये पोर्टेबल नहीं होते एंड बूट टाइम पे ही ये कंप्लीटली लोड हो जाते हैं कंप्यूटर मेमोरी के अंदर। ये चीजें आपको समझ आ गई हैं। अब देखते हैं इसके कुछ एग्जांपल्स। एम एस डोस जो है वो आपका monolithic Architecture पे बनाया गया था एंड ये क्या है, एक C L I command line interface use कर रहा था। मींस ये सी एल आई क्या है, एम एस डोस का shell. देन नोवल नेटवेयर एक operating system है जो कि बेस्ड है किस पे, monolithic Architecture पे। And some part of monolithic architecture हमें देखने को मिलता है कहाँ पे, लाइनक्स में भी। तो होप आपको ये चीज समझ आ गई होगी। Next type of architecture is layered architecture. अब ये भी आपको नाम से ही क्लियर हो गया होगा कि बेसिकली इसमें क्या है, लेयरिंग की होगी। कहाँ पे लेयरिंग की होगी, यूजर स्पेस में नहीं। यूजर स्पेस में तो बेसिकली आपको एप्लीकेशन ही दिखेंगी ना, कि आप बहुत सारी एप्लीकेशंस को यूजर एक्सेस कर सकता है, उससे ज्यादा आप क्या कर सकते हैं, कुछ भी नहीं। लेयरिंग का कॉन्सेप्ट यूज किया गया है kernel स्पेस में। जो जो काम एक kernel करता है उसको डिवाइड कर दिया गया लेयर्स में, in such a way that हर एक लेयर जो है वो रिसोर्सेज या सर्विसेज को एक्सेस कर सकती है। कौन सी लेयर्स की, उससे ऊपर वाली या उससे नीचे वाली लेयर्स की। तो ये चीजें हो रही हैं, मींस यहाँ से ही आपको समझ आ गया होगा कि इस Architecture को बनाने में बहुत ज्यादा प्लानिंग की जरूरत हुई होगी। प्लस इस Architecture में काम डिवाइडेड है, तो उस चीज को हम बोलते हैं क्या, modularity. Like input output management के लिए आपकी लेयर थ्री रिस्पॉन्सिबल रहेगी एंड मैसेज इंटरप्रिटेशन के लिए लेयर टू रिस्पॉन्सिबल रहेगी, कुछ ऐसे। तो चलिए देखते हैं इसमें लिखा क्या है। It organizes operating system into different layers that communicates using standard function calls. तो बेसिकली यहाँ पे हो क्या रहा है कि अगर इस लेयर को, इस लेयर की सर्विसेज को यूज करना है तो ये कम्युनिकेट कैसे करेंगे, ये इसकी सर्विसेज को कॉल करेगा तभी उसको यूज कर सकता है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट हमने पिछली स्लाइड में बहुत अच्छे से देखा था एंड होप आपको समझ भी आ गया होगा मैं क्या बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट क्या है, layers are build one above the other in such a way that each layer communicates with each immediate above and lower. Means ऐसा नहीं हो सकता कि प्रोसेस एलोकेशन लेयर को या प्रोसेस शेड्यूलिंग को आप यहाँ पे प्लेस कर दें, क्योंकि इसका मेजर रोल यहीं पे है तो ये यहीं पे ही प्लेस हो सकती है। प्रोसेस बेसिकली मेमोरी के साथ ही लिंक हो सकता है। प्रोसेस को आप इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट या फिर एप्लीकेशन के साथ लिंक नहीं कर सकते, उसमें उसका रोल खत्म हो जाता है। अब इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, मान लीजिए एक सीलिंग फैन है। अब इसके Architecture में Components क्या दिखेंगे आपको, एक स्विच, एक रेगुलेटर जो कि इसकी स्पीड को इंक्रीज या डिक्रीज करेगा, एंड कुछ वायर्स जो कि आपको विजिबल हो भी सकती हैं एंड नहीं भी हो सकती हैं अपने अकॉर्डिंग। देन नॉर्मली जो सीलिंग फैन का स्विच है वो आप जो उसको ऑपरेट करेगा, मींस आप लोग उसको ऑपरेट करोगे तो आपकी रीच में ही होना चाहिए, तो वो नॉर्मली स्विच जो है वो आपका वॉल पे लगा रहता है। बट मान लीजिए ये स्विच यहाँ पे नहीं बल्कि यहाँ पे सीलिंग पे लगा है, तो यूजर इसको एक बार के लिए ऑन कर भी लेगा।
बट इसको ऑफ कर पाएगा? मींस इसका जो रोल यहाँ पे है वो यहाँ पे है नहीं है, ये यहाँ पे फिट ही नहीं बैठ रहा है। वही चीज यहाँ पे है कि जो रोल इस लेयर का इस पर्टिकुलर पोजीशन पे है वो यहाँ पे नहीं है। तो basically process allocation and process scheduling जो है वो मेमोरी मैनेजमेंट के नीचे ही आएगा। तो इसके लिए इस आर्किटेक्चर में बहुत ज्यादा हाई प्लानिंग की जरूरत रहती है। तो इतनी सी बात आप समझ गए। Next is it implements the concept of information hiding. तो ये चीजें हमने देखी थी कि monolithic Architecture में इंफॉर्मेशन हाइडिंग का कॉन्सेप्ट जो था वो नहीं था, क्योंकि वहां पे एक ही लेयर थी। बट यहाँ पे क्या है, बहुत सारी लेयर्स हैं। हम हो सकता है मैसेज इंटरप्रिटेशन, ये मैसेज इंटरप्रेटर में लेयर टू में इंफॉर्मेशन हाइडिंग कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो अप्रोच हमने यूज की है उसको बोला जाता है मॉड्यूलर अप्रोच एंड इसको बोला जाता है मॉड्यूलरिटी। मीन्स जो काम है उसको हमने डिवाइड कर रखा है। अब ये चीजें आप पढ़ोगे जब आप प्रोग्रामिंग पढ़ेंगे कि अगर आप कोई एक प्रोग्राम लिख रहे हैं या कोई एक सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, मान लीजिए कि एक कैलकुलेटर है, इसका आपको सॉफ्टवेयर बनाना है। अब इसमें बहुत सारे फंक्शंस होते हैं like plus, minus, multiply, divide, percentage और मॉड्यूलस। तो ये पांच फंक्शंस के लिए कोड लिखना है। तो हर एक फंक्शन के लिए अलग से कोड जो लिखा जाएगा उसको बोला जाता है एक मॉड्यूल, जिनको कि फर्दर सिंक्रोनाइज किया जाता है एंड जो कि बनाता है क्या, एक प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर। तो ये जो काम डिवाइड करने वाला कॉन्सेप्ट है इसे बोला जाता है मॉड्यूलरिटी। ये चीजें आपको समझ आ गई होंगी। देन नेक्स्ट इसमें क्या है, with addition of each layer the cost of operating system also increases. तो इसमें एक मेन डिसएडवांटेज ये भी है कि हर एक लेयर को ऐड करने पे आपके operating system की कॉस्ट भी जो है वो बढ़ जाती है। तो ये तो ऑब्वियस ही बात है, ये तो आपको समझ आ ही गया होगा। Then it requires careful planning for designing the layers. तो ये चीजें हमने डिस्कस कर ही ली हैं कि अगर इसके नीचे मुझे कोई और लेयर चाहिए तो वो ऐसी लेयर होनी चाहिए जो कि इसकी सर्विसेज को एक्सेस कर सके एंड ये इसकी सर्विसेज को एक्सेस कर सके, कुछ ऐसी। तो ये चीजें आपको समझ आ गई होंगी। देन कुछ एक एग्जांपल्स देख लेते हैं इसके, like the operating system, T H E operating system. Then some sort of layering जो है वो आपकी Windows operating system and Linux operating system में भी देखी जाती है। तो ये चीजें आपको समझ आ गई हैं। नेक्स्ट, virtual machine architecture. अब इसके लिए अगर आप लोगों ने एक सॉफ्टवेयर आता था वर्चुअल मशीन के लिए वीएमवेयर, अगर आपने उस पर काम किया है तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। उसमें हम करते क्या थे कि अपनी नीड के अकॉर्डिंग ऑपरेटिंग सिस्टम्स को इंस्टॉल किया जाता था किस पे, वर्चुअल मशीन में। अब वर्चुअल मशीन एक ऐसा प्लेटफॉर्म हमें मिलता था जो कि हार्डवेयर रिसोर्सेज को डुप्लीकेट कर देता था उस operating system की रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग। एंड जो वीएमवेयर था वो बेसिकली एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता था उस सिस्टम सॉफ्टवेयर के लिए। तो इसमें हमने किया क्या, बेसिकली एक सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया जो कि फर्दर एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है आपको उसी सिस्टम सॉफ्टवेयर को यूज करने के लिए। एंड वो एक नहीं वो बहुत सारे ऐसे सिस्टम सॉफ्टवेयर को यूज करने के लिए प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है। एंड इस केस में जो आपका मेन हार्डवेयर होगा उसके रिसोर्सेज को डुप्लीकेट किया जाता है फॉर दिस वर्चुअल मशीन्स। चलिए देखते हैं इसमें क्या है। It is also known as enterprise system architecture. तो क्योंकि ये पहले एंटरप्राइजेस में यूज किया जाता था इसलिए इसको एंटरप्राइज system architecture भी बोला जाता है। अब यहाँ पे हो क्या रहा है बेसिकली कि एक कंप्यूटर सिस्टम को सब डिवाइड किया जा रहा है बहुत छोटे छोटे कंप्यूटर्स में, जिनको कि इस आर्किटेक्चर में बोला क्या जाता है वर्चुअल मशीन। अब ये जो काम है डिवाइड करने का या इस डिवाइडेशन को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने का काम कौन कर रहा है, वर्चुअल मशीन मॉनिटर। अब इस चीज का काम क्या है, जो काम आपका kernel का है कि पहला तो ये वर्चुअल मशीन्स के लिए ये प्लेटफॉर्म दे रहा है, दूसरा इस हार्डवेयर को डुप्लीकेट कर रहा है हर एक वर्चुअल मशीन के लिए। देखिए, it is build on a virtual storage concept to sub divide a single computer system into multiple virtual computer systems. तो वो चीज हमने यहाँ पे देखी। Then it contains a software layer called virtual machine monitor, VMM जिसको बोला जाता है, that creates the exact copies of hardware resources and exports the hardware interface. तो वो चीजें आपको यहाँ पे बताई दी है मैंने। बेसिकली kernel का ही फंक्शन जो है ये कर रहा है कि इन वर्चुअल मशीन्स को प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड कर रहा है एंड इस हार्डवेयर के रिसोर्सेज को डुप्लीकेट करके इन वर्चुअल मशीन्स को प्रोवाइड भी यही करवा रहा है। क्या? Virtual machine monitor. Then अब क्योंकि आपको एक ही सिस्टम के अंदर बहुत सारे मिनी सिस्टम्स या सब डिवाइड करना है उसी सिस्टम को बहुत सारे सिस्टम्स के अंदर, तो उसके लिए आपको बहुत ज्यादा हाई डिस्क स्पेस चाहिए होता है। तो ये एक इसकी एक डिसएडवांटेज है जो कि आपको ध्यान में रखनी है। एंड इसका एग्जांपल भी आपको पता होना चाहिए, V M three seventy operating system जो है वो वर्चुअल मशीन आर्किटेक्चर पे बना था। तो इतनी सी चीज आपको समझ आ गई। Next type of architecture is exokernel architecture. अब एक्सोकर्नल आर्किटेक्चर भी वर्चुअल मशीन्स के कॉन्सेप्ट पे ही चलता है, बट यहाँ पे क्या है कि आप एक कंप्यूटर को सब डिवाइड नहीं कर रहे, आप बेसिकली operating system में बहुत सारे operating system को यूज कर रहे हैं। जो काम वर्चुअल मशीन मॉनिटर कर रहा था वो काम यहाँ पे एक्सोकर्नल कर रहा है। तो इतनी सी चीजें आपको समझ आ गई। चलिए देखते हैं इसमें लिखा क्या है। Like virtual machines, exokernel is also based on principle of creating duplicate copies of operating system. वहां पे क्या हो रहा था, वर्चुअल मशीन्स बनाई जा रही थी, यहाँ पे क्या है, duplicate copies of operating system बनाया जा रहा है। Next is it contain a program called exokernel that resides in the bottom layer of operating system. तो जो काम आपका वर्चुअल मशीन मॉनिटर कर रहा था वही काम आपका यहाँ पे कौन कर रहा है, exokernel. Then exokernel performs resource allocation to those copies of operating system, वही चीज मैंने आपको यहाँ पे बताई है। Then it also maintain authorized and secure use of their resources. Then Its main advantage is that it eliminates the requirement of the mapping layer. अब ये चीज इंपॉर्टेंट है, अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है कि operating system के कौन से Architecture में रिक्वायरमेंट ऑफ मैपिंग लेयर को एलिमिनेट किया जा सकता है, तो वो कौन सा होगा? Exokernel architecture. तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। Then it not only monitor the resources but also separate the system code running in the user space from multi programming concept of exokernel. यहाँ पे क्या है कि ये सिस्टम कोड जो कि यूजर स्पेस में रन हो रहा है उसको multi programming concept of exokernel से डिफरेंशिएट भी करता है। तो ना केवल ये रिसोर्सेज को मॉनिटर कर रहा है बल्कि ये उनको डिफरेंशिएट भी कर रहा है। ये चीजें आपको समझ आ गई हैं। चलिए next type of architecture is client server architecture. अब जहां पे भी क्लाइंट सर्वर आता है, पीयर टू पीयर आता है, डिस्ट्रीब्यूटेड आता है, कुछ ऐसी टर्म्स आपको देखने को मिलती हैं, तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये जो चीजें हैं ये नेटवर्क से रिलेटेड है। एंड एक नेटवर्क क्या है, बेसिकली बहुत सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड रहते हैं by some communication medium in order to share data, resources और इंफॉर्मेशन, तो उसे ही हम लोग नेटवर्क बोलते हैं। अब इसके अंदर बहुत सारे कॉन्सेप्ट आ जाते हैं, लाइक कम्युनिकेशन मीडिया के बहुत सारे टाइप्स हैं, फाइबर ऑप्टिक्स है, ट्विस्टेड पेयर है, कोएक्सियल केबल है। देन कैसे वो लोग आपस में लिंक्ड हैं तो उसे हम बोलते हैं टोपोलॉजी। एंड टोपोलॉजीज भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है नेटवर्क का, एंड इसमें भी बहुत सारी टाइप्स आ जाती हैं like bus topology, ring topology, star topology, tree topology, mesh topology और हाइब्रिड। तो कुछ ऐसे टाइप्स हैं उसके। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग एंड बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि हम नेटवर्क वाले पोर्शन में कवर करेंगे। तो अभी के लिए इस Architecture को समझने के लिए जो चीजें यहाँ पे लिखी गई हैं आपको बस वही चीजें ध्यान में रखनी है। देखिए, it consist of two different programs. तो दो डिफरेंट प्रोग्राम्स पे चलता है ये, कौन कौन से? Client and server. अब क्लाइंट जो है वो यहाँ से रिक्वेस्ट करता है सर्वर को कि वो एक्सेस कर सके वेरियस रिसोर्सेज को। सर्वर इसकी रिक्वेस्ट को ऑथेंटिकेट करता है एंड इसको परमिशन देता है कि वो ये सर्विस को या ये रिसोर्सेज को एक्सेस कर सके। अब इस Architecture के मेन तीन Components हैं, कौन कौन से? Client, network and server. Server क्या होता है, क्लाइंट क्या होता है एंड नेटवर्क क्या होता है। ये तीनों के तीनों जो पार्ट्स हैं ये हम डिटेल में देखेंगे नेटवर्क में। नेटवर्क क्या होता है बेसिक सा मैंने आपको बता दिया यहाँ पे। क्लाइंट क्या है, वो कंप्यूटर्स जो कि एक नेटवर्क के साथ कनेक्टेड रहते हैं एंड रिक्वेस्ट करते हैं किसी सर्विस को या किसी रिसोर्सेज को एक्सेस करने के लिए, उसे बोला जाता है यहाँ पे क्या, नेटवर्क की लैंग्वेज में client. And basically normal computers भी हो सकते हैं ये, या मिनी कंप्यूटर्स भी हो सकते हैं, माइक्रो भी हो सकते हैं, कोई भी कंप्यूटर्स हो सकते हैं। देन सर्वर्स के लिए मेनली यूज किया जाता है आपका मेन फ्रेम्स को या समटाइम्स इसमें मिनी कंप्यूटर्स का भी यूज कर लिया जाता है। वो according to size of data जो इसको हैंडल करना है उस पर मैटर करता है। अगर बहुत ह्यूज क्वांटिटी ऑफ डाटा को मैनेज करना है या स्टोर करना है तो हम लोग यूज करते हैं मेन फ्रेम्स का। अगर डेटा की क्वांटिटी जो है वो कम है, उसका साइज कम है, तो हम लोग यूज कर सकते हैं मिनी कंप्यूटर्स का। तो कुछ ऐसे। देन अब ये जो क्लाइंट प्रोसेस है एंड सर्वर प्रोसेस है, इसमें यूज होता क्या है? एपीआई एंड आरपीसी। अब API stands for application program interface. Application program interface means ये एक सेट ऑफ सॉफ्टवेयर फंक्शंस है जो कि इंप्लीमेंट किया जाता है as library by an application program for providing access to an operating system capabilities. तो ये थोड़ा सा टेक्निकल टर्म है, बस आपको ये चीजें पता होनी चाहिए कि एपीआई क्या है। एक सॉफ्टवेयर है जिसको कि लाइब्रेरीज की फॉर्म में इंप्लीमेंट किया जाता है एंड किया जाता है बाय सम एप्लीकेशन प्रोग्राम, जिससे कि वो operating system की कैपेबिलिटीज को एक्सेस कर सके। देन अब रिमोट डेस्टिनेशन पे अगर कोई कंप्यूटर है एंड उसकी सर्विसेज को या उसकी रिसोर्सेज को एक्सेस करना है इस कंप्यूटर को, तो वो किया जाता है यहाँ पे नेटवर्क में बाय आरपीसी। आरपीसी की फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए, रिमोट प्रोसीजर कॉल्स। तो ये एक मेथड है of calling the procedure located at remote location by sending service request to server. तो ये चीजें आपको समझ आ गई होंगी। अब operating system में बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनका कि आपको पता होना चाहिए एंड जहां से बहुत छोटे लेवल के exams में भी क्वेश्चंस देखे गए हैं। तो उसमें से कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं लाइक सिस्टम कॉल का कॉन्सेप्ट है जो कि आपको पता होना चाहिए, इंटरप्ट्स का कॉन्सेप्ट है जो कि operating system में ही आते हैं, ये सारे आपको इनका पता होना चाहिए। देन डेडलॉक का पता होना चाहिए, process thread, process states, memory management, process management. तो ये कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनका कि आपको पता होना चाहिए एंड इनको हम अपनी वीडियोस में कवर करने वाले हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। एंड अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है या कोई आपका डाउट है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में उसको जरूर पूछिए, हम लोग डेफिनेटली उस चीज को रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एंड गाइज अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।